दोस्तों मैं हूँ आलोक स्वागत है आप सभी का आप सभी के अपने ही यूटूब चैनल आलोक स्प्लॉक पर देखें देशी वाला एडेनियम भी अब खिलने लगा है यह प्लांट मेरा मैंने आप लोगों को दिखाया था कि बिल्कुल नेगलेक्ट नतब करके मैंने रखा रहा है कि अडेनियम के जो फ्लावर्स खिल रहे हैं वह जैसे ही बारिस पड़ती है एक दो दिन में उनके उपर फंगस लग जाता है और वह फ्लावर्स खराब हो जा रहे हैं और यह चल रहा है आप तेख सकते हैं मेरे प्लांट में कलियां खूब सारी बन रही हैं लेकिन कलियां बनने से क्या मतलब बारिस होने के करड़ यह कलियां खिलने से पहले ही गर जा रही है तो अगर बारिस नहीं होती तो साय डेनियम में और अच्छे से फ्लावरिंग आपको देखने को मिलती मैंने कुछ इंडोर प्लांट्स यहां पर सिप्ट किये थे अभी मुझे अदेनियम मैं यहां से हटाऊंगा भी सोच रहा हूं कि गर्डेन वैंने काफी सारा calculating की है आप लोगों को देखने में पता चल रहा होगा वहां पीछे के साइड में वहां पिड़ा COUNG हुगं पर स्रीट पे मैंने उधर कुछ सिफ्ट किया हैं तो सोच रहा हूं अब ऐसे लंबाई-लंबाई में रख दू जिससे यह बीच का पोर्षन थोड़ा सा खाली रहे क्योंकि विंटर भी आने वाला है और विंटर के अंदर आप काफी सारे प्लांट नए लगने वाले हैं जिससे वो अच्छे से लग जाएं मैं एक दो दिन में गुलदावदी के कुछ प्लांट की रिपोर्टिंग भी करूंगा खैर आज की इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों के साथ चार से पांच ऐसे प्लांट से अर्ग करने वाला हूं जिन्हें आगर आप कुछ भी नहीं करत लहते उसके बाद भी मन्टिपलाई होकर आपके गौरण है कि अंदर घेर सारे प्लांट में करमत हो जाते हैं तो सबसे पहला अपका यह चेंन बाशर का चेंन बास्केट का जो प्लांट है यह मेरा आपको बैरिटक्रिट सा नजर आ रहा होगा लेकिन यह रिरिगेट नही तो कि इस वाले प्लांट में भी देखिए यह इतने सारे बन गए हैं यह बहुत तेजी के साथ मल्टिप्लाई होने वाला पौधा है अगर आप एक प्लांट लाकर लगाएंगे तो कुछी दिनों में आपके पास इस प्लांट की भरमार हो जाएगी दूसरा पौधा है आपक मेरे सब्सक्राइबर कम फ्रेंट्स ने गिफ्ट किया था एक सिंगल प्लांट था और अभी देखिए इसका दूसरा पौट भी मेरे पास तयार हो गया है पता नहीं कहा रख दिया मैंने यह है तो बड़ा बाला पौट था और यह उसके पास ही एक छोटा पौट भी यह त सब्सक्राइबर कर दो इसके बाद अगला पौधा है आपका अलवेरा अलवेरा भी बहुत तेज मुल्टिप्लाई होता है एक सिंगल मैंने इस पौधा निकाला था मेरे पहले बहुत सारा था फिर मैंने क्या किया बीच में बिल्कुल खतम कर दिया लेकिन फिर मुझे बी पढ़ती थी तो लोग कहते थे इतने सारे पौधे लगाए अलवेरा नहीं लगाया तो मैंने फिर से एक पौधा लाकर लगा लिया और अभी देखिए कितने सारे पौधे इसके बन गए हैं अभी चाहों तो इसके कम से कम 10 पौट यार हो सकते हैं हाला कि कोलियस भी से ग्रो कर रही है मैंने यह वाला तो बहुत सारी लोगों को गिफ्ट किया यह भी देखिए बोट लेली की विराइटी है ट्राइक कलर जानते ही होंगे आप लोग यह भी बहुत तैजी के साथ मल्टिप्लाई होती है अगला पौध है आपका परपल हार्ट का कि कितना लग रहा है देखने में इसी की तरह अगला पौध है आपका यह वंडरिंग जू का वंडरिंग जू भी बहुत तेजी के साथ मल्टिप्लाई होता है एक बार अगर आप लाकर लगा लेंगे तो यह फिर आपके गार्डेन से जाएगा नहीं इसकी मेरे पास दोवेराइट अगला पौध है आपका जेट प्लांट का यह भी बहुत तेजी के साथ मल्टिप्लाई होता है मैंने छोटी-छोटी इसकी जो है प्रूइंग की थी तो जितना मैंने इसका विलकुल ऊपर की पिंचेज पार्ट यह चोटा सा विलकुल ऐसे ऐसे यह मैंने पौट के उंदर ऐसे फेक दिया था देखें इसके अंदर भी कितने सारे लग गए है एक कहां लगा हुआ है और यहां भी देखिए एक नीचे मैंने फेका था यहां लग गया है तो ऐसे ही यह निकलते हैं मेरे प्लांट बहुत ओबर ग्रो कर गए हैं मुझे इनको कट करना पड़ेगा यह है वो पॉधे जो एक बार लाकर आप लगाएंगे तो यह जल्दी से आपके गार्डन के अंदर से जाते नहीं इस वीडियो को यही पर इंट करते हैं मिलते हैं आप लोगों से किसी नहीं वीडियो में तब तक के लिए बाबाएंगे टेक क्यार्ट